good news है मनीषा के लिए, एक बहुत बड़ी good news है। और कहीं ना कहीं ये जो good news है ये मनीषा फैंडम के लिए भी बहुत बड़ी good news है। क्या जरूरी बात है, आइए इस वीडियो में बताता हूं। आप देख रहे हैं चैनल Telly Khazana, मैं हूं राहुल भोज। चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरा दूसरा नया चैनल राहुल भोज कॉमेडी अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है, कमेंट सेक्शन में जाओ यारो, जाकर दिल खोलकर वहां पर भी प्यार बरसाओ, क्योंकि वहां का कंटेंट ही कुछ अलग है। अब यहां पर आप सभी दर्शकों को बता दूं तो good news क्या है। good news है manisha rani से जुड़ी हुई। मनीषा जिसने कि पिछले दो हफ्तों से weekend Ka Vaar पे सारी चीजों को झेला है, सहा है, वो गलत ना जाते हुए भी उसको गलत दर्शाया जा रहा है कि आपने ये गलत किया, आपने ये ऐसा किया, आपने ये वैसा किया, आप कॉमेडी क्यों नहीं कर रहे हो, फिर जब कर रहे हो तो आपने क्यों ऐसा कर दिया। ये सारी बेचारी बच्ची से बातें बोली जा रही हैं। अब दोस्तों आप लोगों को बता दूं तो manisha rani जो हम सब हम सबकी फेवरेट है, जो कि रियल कंटेस्टेंट है, उसके लिए good news है कि इकतीस तारीख को उसके पिताजी की एंट्री होने वाली है बिग बॉस के घर में। जी हां दोस्तों, मनीषा के फैंस खुश हो जाइए, क्योंकि आप लोग सोशल मीडिया पे ये बात कह रहे थे कि कब कब होगी, वो बेचारी अकेले पड़ गई है, उसको अपने पिताजी की याद आ रही है, उसको अपनी बहन की याद आ रही है, सिस्टर की याद आ रही है, सब ये हो रहा है मनीषा के साथ, तो मनीषा को कब जो है थोड़ी सी खुशी मिलेगी। तो आप लोगों को बता दूं तो इतने दुखों के पहाड़ को क्रॉस करने के बाद फाइनली सुख की छांव में मनीषा बैठेगी और ये सुख उसके पिताजी की एंट्री पे होगा, जो कि इकतीस तारीख को बिग बॉस के घर में एंट्री करेंगे। वाओ, it, it means कि अभी अगला हफ्ता जो है फैमिली वीक ही होने वाला है। आप लोगों को बता दूं दोस्तों तो ये खबर जो है ये मैंने आपको पहले भी बताया था, अगर आपको याद होगा तो दीदी से भी जब मैंने बात करी थी, मनीषा की सिस्टर से जब मैंने बात करी थी, उन्होंने यही कहा था कि तीस इकतीस को कहीं ना कहीं जो है फैमिली एंटर करेगी। और उस इंटरव्यू में आप लोगों ने अगर नहीं सुना तो सुन लीजिएगा, उसमें ये बात कही भी थी दीदी ने। और कहीं ना कहीं दीदी ने ये बात बोल के, और यही है कि अब अंकल जी को मैं definitely I will try my level best और पूछूंगा उनसे कि उनका एक्सपीरियंस कैसा था, क्या था, सारी चीजें। So don't worry about that. जहां तक मनीषा के गेम की बात करें तो मनीषा टॉप फाइव में एंट्री कर चुकी है, ऐसा लग रहा है ऑफिशियली, क्योंकि बिग बॉस अब जो है अपने हर एक थंबनेल में मनीषा को इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। अदरवाइज मनीषा को, मनीषा को ना इंपॉर्टेंस दे रहे थे वो, और वो फलक, अविनाश, जिया, फुकरा, इन सबको ही इंपॉर्टेंट, पूजा, इन लोगों को ही इंपॉर्टेंस दे रहे थे। But I am very happy कि हाँ चलो अच्छा है, बेचारी मनीषा को ये लोग जो है थोड़ा सा मोटिवेट कर रहे हैं, थोड़ा सा जो है अब धीरे धीरे करके ये चीजें रख रहे हैं। और जब पिताजी आएंगे तो वो बहुत ज्यादा इमोशनल पल होने वाला है मुझे लगता है। और मुझे ये भी लग रहा है कि मनीषा ना उनको काफी हंसाएगी भी, जो मनीषा का नेचर है। आपको क्या कहना है जरूर कमेंट करके बताएं। देखते रहें इसी तरीके से आपका फेवरेट चैनल Telly Khazana।